देश के कई हिस्सों में भीषण गर्मी का दौर चल रहा है। लोग सूर्यदेव के प्रकोप का सामना कर रहे हैं। इस बीच मौसम विभाग ने कई हिस्सों में भीषण लू का अलर्ट जारी किया है। आईएमडी के अनुसार बिहार, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल के कई इलाकों में भीषण लू चल सकती है। मौसम विभाग ने बताया है कि पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार, ओडिशा, महाराष्ट्र, सौराष्ट्र, कच्छ, तटीय आंध्र प्रदेश, यनम, रायलसीमा, तेलंगाना, तमिलनाडु और पुडुचेरी में चार मई तक लोगों को लू से राहत नहीं मिलेगी। वहीं ओडिशा और उत्तरी कर्नाटक में छह मई तक लू चलने की संभावना है। आईएमडी ने बताया है कि कई प्रदेशों में आने वाले दिनों में बारिश होगी, जिसमें नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, असम और मेघालय में भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने राज्यों में दो, पांच और छह मई को भारी से बहुत भारी भारी बारिश की भविष्यवाणी की है। स्काईमेट weather के अनुसार एक मई को दिल्ली में दिन का तापमान तैंतीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस तक गिरा, जो कि सामान्य से पांच डिग्री सेल्सियस कम है और गुरुवार सुबह न्यूनतम तापमान बीस डिग्री सेल्सियस से नीचे रहा। इस वर्ष मई महीने की शुरुआत पिछले साल की तरह ठंडी रही। आपको बता दें कि पिछले कुछ दिनों के दौरान पहाड़ों में बारिश और बर्फबारी हो रही है, जिससे देश की राजधानी में मौसम आरामदायक बना हुआ है। स्काईमेट weather के मुताबिक अगले तीन से चार दिनों में तापमान बढ़ेगा। इस हफ्ते के अंत तक दिन का तापमान अधिकतम तीस डिग्री और सुबह का न्यूनतम तापमान बीस डिग्री रह सकता है। वहीं नौ से ग्यारह मई के बीच Delhi-NCR में गरज के साथ बौछारें और तेज हवाएं चलने की संभावना है। एक पश्चिमी विक्षोभ ईरान और उसके आसपास बना है। यह अगले छत्तीस घंटों में अफगानिस्तान और उत्तरी पाकिस्तान के पास पहुंचेगा। अगले चौबीस घंटों में मध्य पाकिस्तान और पश्चिमी राजस्थान पर चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बन सकता है। वहीं चार मई को एक कमजोर ट्रफ दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश तक जाएगा। वहीं राजस्थान की अगर बात करें तो मई की शुरुआत सुहानी हुई है। पिछले तीन दिन से राजस्थान का मौसम सुखद बना हुआ है। हल्की बारिश और ठंडी हवाओं की वजह से मौसम सुहाना है। मई का पूरा पहला सप्ताह भी सुहाना गुजरने की उम्मीद है, क्योंकि कल चार मई को प्रदेश के पांच जिलों में बारिश होने की संभावना है। मौसम केंद्र जयपुर की ओर से पांच जिलों में येलो अलर्ट जारी किया गया है, जिसमें बीकानेर, जैसलमेर, हनुमानगढ़, जोधपुर और गंगानगर जिले शामिल हैं। इन जिलों में तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने की संभावना जताई गई है। ऐसे में प्रदेश का मौसम फिलहाल सुहाना रहने की उम्मीद है। अमूमन मई के महीने में चिलचिलाती गर्मी पड़ती है, लेकिन इस बार लोगों को भीषण गर्मी का सामना फिलहाल नहीं करना पड़ा। पिछले तीन दिन से प्रदेश के अधिकतर जिलों का अधिकतम तापमान सामान्य से ऊपर नहीं पहुंचा है।